नमस्ते बच्चों, कक्षा सात, विषय विज्ञान और लेसन है पांचवा, अम्ल, क्षारक और लवण। इसके बारे में अपने पढ़ चुके हैं तो इसके क्वेश्चन उत्तर देखते हैं। तो देखो, पहला क्वेश्चन क्या दे रखा है, अम्ल व क्षारकों के बीच में अंतर बताने हैं कि अम्ल व क्षारक के अंतर क्या होते हैं। तो अम्ल क्या होते हैं, स्वाद में कड़वे होते हैं या खट्टे? खट्टे होते हैं और क्षार होते हैं कड़वे। और दूसरा आप लिटमस परीक्षण वाला कर सकते हो, जैसा कि आपको मैंने लेसन में भी बताया था, आप याद रखोगे अनिल कि जो अम्ल हैं वो नीले लिटमस को लाल करते हैं और क्षार क्या करते हैं, इसका उल्टा करते हैं, लाल लिटमस को नीला करते हैं। तीसरे आप इसके उदाहरण दे सकते हो, नींबू, दही, सिरका, ये अम्ल के उदाहरण है। क्षारक के उदाहरण खाने का सोडा, साबुन, चूने का पानी है। इसके बाद देखो दूसरा क्वेश्चन क्या है कि अनेक घरेलू उत्पादों जैसे खिड़की साफ करने के मार्जकों आदि में अमोनिया पाया जाता है, ये लाल लिटमस को नीला कर देते हैं, तो इनकी प्रकृति क्या है? जो लाल लिटमस को नीला करते हैं वे क्या होते हैं? क्षारक होते हैं। क्या होते हैं? क्षारक होते हैं। तीसरा क्वेश्चन, उस स्रोत का नाम बताइए जिस इससे लिटमस परीक्षण को प्राप्त किया जाता है। लिटमस परीक्षण, जो लिटमस है उनको कहाँ से प्राप्त किया जाता है? लाइकेन से निकाला जाता है। लिटमस को कहाँ से निकाला जाता है? लाइकेन से। चौथा क्वेश्चन है कि क्या आसुत जल अम्लीय क्षारीय उदासीन होता है? तो जो आसुत जल है वो कैसा होता है? उदासीन होता है। अपने इसको लिटमस परीक्षण के द्वारा चेक कर सकते हैं कि लिटमस के साथ ये किसी भी प्रकार का कोई भी रंग में परिवर्तन नहीं करता, तो यह क्या होता है? उदासीन होता है। पांचवा क्वेश्चन है, उदासीनीकरण के प्रक्रम को एक उदाहरण देते हुए समझाना है। तो इसके लिए क्या कर सकते हो कि जब एक अम्लीय विलयन और क्षारीय विलयन को अपने बराबर मात्रा में मिलाते हैं तो उसकी अम्लीय जो क्षारीय और दोनों प्रकृतियां हैं वो नष्ट हो जाती है, और जो लास्ट में विलयन बनता है वह न तो अम्लीय होता न ही क्षारीय होता, वह कैसा होता है? उदासीन होता है। तो इसके लिए आप कोई भी ले सकते हो, उतनी ही मात्रा में अम्ल उतनी ही मात्रा में क्षार लेकर उसको मिलाकर ये चेक कर सकते हो। इसके बाद देखो छठा क्वेश्चन है ट्रू व फॉल्स का कि नाइट्रिक अम्ल लाल लिटमस को नीला कर देते हैं, तो नाइट्रिक अम्ल है, अम्ल क्या करते हैं? नीले लिटमस को लाल करते हैं, तो ये क्या हो गया? फॉल्स हो गया। सोडियम हाइड्रोक्साइड नीले लिटमस को लाल करता है, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या है? क्षार है, और क्षार क्या करते हैं? लाल लिटमस को नीला करते हैं, तो यह भी क्या हो गया? फॉल्स हो गया। इसके बाद देखो सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एक दूसरे को उदासीन करके लवण बनाते हैं। सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या है? क्षार है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल क्या है? अम्ल है, और दोनों एक दूसरे को उदासीन कर सकते हैं, तो यह क्या है? सत्य है, ट्रू है। इसके बाद सूचक वह पदार्थ है जो अम्लीय व क्षारीय विलयनों में भिन्न रंग दिखाता है, तो यह भी सत्य है।
दंत क्षय क्षार की उपस्थिति के कारण होता है, नहीं अम्ल की उपस्थिति के कारण होता है। इसके बाद देखो सातवां क्वेश्चन, दोरजी ने रेस्टोरेंट में जो शीतल पेय की कुछ बोतलें हैं लेकिन दुर्भाग्य से वे चिन्हित नहीं है, तो उसे ग्राहकों की मांग के अनुसार पेय परोसना है। एक ग्राहक अम्लीय पेय पीता है तो दूसरा क्षारीय, तीसरा उदासीन। तो दोरजी ये कैसे तय करेगा कि कौन सी बोतल किस ग्राहक को देनी है? तो वह लिटमस परीक्षण से ये तय कर सकता है कि यदि लिटमस नीला लिटमस लाल होगा तो वह कैसी होगी, अम्लीय। यदि लाल लिटमस नीला होगा तो वह कैसी होगी, क्षारीय। और यदि लिटमस पर किसी भी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा तो फिर वह बोतल क्या होगी, उदासीन होगी, न वह अम्लीय होगी न ही वह क्षारीय होगी। इसके बाद देखो जो आठवां क्वेश्चन है कि आपको समझाइए कि ऐसा क्यों होता है। जब आप अति अम्लता से पीड़ित होते हैं तो प्रति अम्ल की गोली लेते हैं, तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अधिकता के कारण जब हम अति अम्लता से पीड़ित होते हैं तो हम एक प्रति अम्ल की गोली में दूध या मैग्नीशियम जैसा एक क्षार होता है और यह क्या करता है, फिर अम्ल की जो अधिकता है उसके प्रभाव को क्या कर देता है, कम कर देता है, आराम दिला देता है। इसके बाद जब चींटी काटती है तो त्वचा पर कैलेमाइन का विलयन लगाया जाता है। चींटी के डंक में अम्ल होता है जो त्वचा पर जलन पैदा करता है। चींटी के डंक में क्या होता है, अम्ल का होता है जो त्वचा पर जलन पैदा करता है। कैलामाइन के घोल में जिंक कार्बोनेट होता है, फिर वो कैसा होता है, क्षार होता है, तो फिर उसके ऊपर लगाते हैं तो एक दूसरे के प्रभाव को वो क्या कर देते हैं, नष्ट कर देते हैं। इसके बाद देखो कारखाने के अपशिष्ट को जलाशयों में बहाने से पहले उसे उदासीन किया जाता है, क्योंकि जो उसके अंदर रहने वाले जीव हैं वो क्या हो जाते हैं, उनको किसी प्रकार की कोई भी हानि न हो, इसीलिए उनके प्रभाव को पहले उदासीन किया जाता है। इसके बाद देखो हल्दी के सूचक के रूप में इसकी पहचान करनी है। तीनों विलयनों की, एक हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, दूसरा सोडियम, तीसरा शक्कर। तो आप क्या करोगे, प्रत्येक घोल की कुछ बिंदे लोगे और हल्दी के साथ उसमें गुलाबी रंग में बदल जाएगा तो वो वो कैसा होगा, क्षार होगा। और यदि उसका घोल का रंग है वो नहीं बदलेगा तो इसका मतलब वो उदासीन होगा। और यदि हल्दी डालने पर भी उसका घोल मतलब उसका जो रंग है वो गुलाबी रंग में बदल जाता है तो वो तो क्षार है। अब जब वो कुछ घोल लेते हैं फिर उसको डालते हैं और वो गर्म हो जाती है और उसे हल्दी डालते हैं और यदि उसका रंग नहीं बदलता तो मिलाया गया विलयन कैसा है, अम्लीय है। और यदि उपरोक्त घोल को परखनली गर्म ही नहीं होती तो विलयन कैसा है, उदासीन है। गुलाबी रंग में बदलता है तो क्षार है और गर्म होती है और रंग नहीं बदलता तो अम्ल है, और यदि गर्म ही नहीं होती तो फिर वो कैसा है, उदासीन है। इसके बाद दसवां क्वेश्चन है कि नीले लिटमस पत्र को एक विलयन में डुबोला डुबोया जाता है और वह नीला ही रह जाता है तो विलयन की प्रकृति क्या होगी, विलयन की प्रकृति उदासीन होगी क्योंकि इस पर किसी भी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं पड़ा, तो विलयन की प्रकृति कैसी होगी, उदासीन होगी। इसके बाद देखो निम्न वक्तव्यों को ध्यान से पढ़ना है और इसमें से कौन सा वक्तव्य सही है ये बताना है।
तो देखो, अम्ल व क्षारक दोनों सभी सूचकों के रंगों को परिवर्तित करते हैं, सभी सूचकों के रंगों को परिवर्तित नहीं करते, कुछ उदासीन भी हो सकते हैं। और यदि कोई सूचक अम्ल के साथ रंग परिवर्तित कर देता है तो वह क्षारक के साथ रंग परिवर्तित नहीं करता, तो यह भी गलत है, दोनों के साथ ही करेगा। और यदि कोई सूचक क्षारक के साथ रंग परिवर्तित करता है तो अम्ल के साथ नहीं करता, यह भी गलत है। अम्ल व क्षारक में रंग परिवर्तन सूचक के प्रकार पर निर्भर करता है, तो यह क्या है, बिल्कुल सत्य है। इसमें सत्य कौन सा आ गया, केवल गै। तो ये आपका था पांचवा पाठ, इसके क्वेश्चन उत्तर थे, ये पूरे हुए। धन्यवाद।